जैसा कि आप सब आजकल देख रहे हैं कि सारे चिकित्सक आजकल हड़ताल पर बैठे हुए हैं, अस्पतालों पर ताले लग गए हैं और चिकित्सक सड़कों पर उतर आए हैं। ऐसा क्या हो गया राजस्थान में आज कि हज़ारों चिकित्सक, लाखों लोग सड़कों पर बैठे हैं, नारे लगा रहे हैं और इलाज बंद कर रखा है, अस्पतालों में ताले लग गए हैं, मरीजों में त्राही त्राही मची हुई है और उस पर भी सरकार आंखें मूंद कर, कान बंद करके बैठी है। सोचिए ज़रा, आखिर ऐसा क्या हो गया है? हुआ है सरकार का काला कानून। काला कानून जो Right To Health Bill के नाम से लॉन्च किया गया है। 21 मार्च को सरकार ने विधानसभा में ये बिल पास किया था और तभी से सारे चिकित्सक, प्राइवेट, सरकारी, सबके सब इस बिल के विरोध में सड़कों पर उतर आए हैं। आपको ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आखिर इस काले कानून में ऐसा क्या लिखा है जिसके कारण लाखों चिकित्सकों ने अपना हॉस्पिटल बंद करके सड़कों पर बैठना चूज़ किया। आखिर क्या है इसमें? तो आज आप हम बात करेंगे कि RTH के जो काला कानून है इसकी सच्चाई के बारे में। सरकार बार-बार ये कह रही है कि Right To Health है, Right To Health है, Right To Health के साथ राइट टू फूड भी है, राइट टू लिविंग भी है, राइट टू अर्निंग भी है और Right To Health तो हमारे संविधान में शुरू से ही लिखा है। उसके लिए एक नया बिल और लाने की क्या ज़रूरत थी? क्या अभी तक सारे चिकित्सक सरकारी सेवाओं में काम नहीं कर रहे थे? बिल्कुल कर रहे थे। चिरंजीवी योजना, RGHS, CGHS, ECHS, इतनी सारी ऑलरेडी योजनाएं लागू कर रखी हैं और उसमें सारे प्राइवेट हॉस्पिटल और सरकारी हॉस्पिटल काम कर रहे हैं। उसके बावजूद भी हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी एक और नया बिल लेकर आए हैं जिसको कि Right To Health का दर्जा दिया गया है, Right To Health करके, और बड़े-बड़े होर्डिंग लगा दिए हैं सरकार ने सड़कों पर, चौराहों पर कि सब कुछ फ्री है, फ्री फ्री फ्री। ये फ्री की मानसिकता हमारे देश को 20 साल पीछे कर देगी। और राजस्थान सरकार में जहाँ की सब कुछ बहुत अच्छे से हो रहा था, वहाँ पे चिकित्सा सेवा को सरकार ने ठप कर दिया है और पिछले 11 दिनों से सारे चिकित्सक सड़कों पर बैठे हैं, इलाज बंद कर रखा है और तब भी ऐसी स्थिति में भी सरकार अपनी आंखें मूंद कर, कान बंद करके अपने कमरों में, अपने कक्षों में बंद बैठी है और न तो उसे किसी मरीज की दर्द की पुकार सुनाई आ रही है, न ही चिकित्सकों की त्राही त्राही जो मची हुई है, न चिकित्सकों का दर्द उसे समझ में आ रहा है।
सबसे इम्पॉर्टेंट है कि माननीय मुख्यमंत्री जी कहते हैं कि Right To Health Bill इसलिए लाया गया है कि गरीबों को इलाज से वंचित ना रहना पड़े, किसी के इलाज के अभाव में मृत्यु ना हो। तो सारे चिकित्सक इस बात का समर्थन करते हैं कि हाँ, डेफिनेटली किसी भी मरीज़ का इलाज के अभाव में मृत्यु या तकलीफ़ नहीं होनी चाहिए। और ऐसे ही लोगों का सबका इलाज करने के लिए सरकार ने बहुत बड़े-बड़े मेडिकल कॉलेज, हर डिस्ट्रिक्ट में एक मेडिकल कॉलेज खोला, हर मेडिकल कॉलेज के साथ संबद्ध में बड़ा सा सरकारी हॉस्पिटल होता है जिसमें कि सभी तरह की, की सुविधाएं उपलब्ध होती है, जो कि मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल होते हैं। और सरकारी अस्पताल के अलावा सीएससी होती है, पीएससी होती है और भी बहुत सारे क्लिनिक्स हैं जहाँ पे कि फ्री में इलाज होता है। अब सरकार ये कहती है कि सारा का जो फ्री इलाज है वो प्राइवेट हॉस्पिटल में भी मिले। तो अब आप सोचिए ज़रा कि एक प्राइवेट हॉस्पिटल वाला फ्री में इलाज कैसे देगा? क्या सरकार प्राइवेट हॉस्पिटल वाले को बिजली फ्री में देती है? क्या पानी फ्री में देती है? क्या वहाँ पे जो डॉक्टर और जो नर्सिंग स्टाफ काम कर रहा है उनको तनख्वाह सरकार देती है? बिल्कुल नहीं देती है। बिजली भी कमर्शियल रेट्स पर दी जाती है। चौवन तरह के लाइसेंस एक हॉस्पिटल को चलाने के लिए लिए जाते हैं। और आप जानते हैं कि जितना करप्शन राजस्थान और भारत देश में है, उसके तहत आपको पता है, हर आदमी इस चीज़ से वाकिफ़ है कि सरकारी काम कैसे करवाया जाता है, हर एक लाइसेंस के लिए कितना पैसा पीछे से देना पड़ता है, उसके बावजूद भी कोई ना कोई कमी निकाल कर फिर और पैसा मांगने पहुंच जाता है। फिर उसके बाद में सरकार कहती है कि गोल्डन आवर होता है इमरजेंसी ट्रीटमेंट के लिए, कि हर अगर कोई रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट है या और कोई प्रॉब्लम है, मरीज़ को विद इन वन आवर यानी कि एक घंटे के अंदर ट्रीटमेंट मिलना चाहिए। हम भी इस बात को सपोर्ट करते हैं कि ज़रूर मिलना चाहिए, लेकिन क्या ये फ्री इलाज देना एक प्राइवेट हॉस्पिटल वाले की जिम्मेदारी है? नहीं, ये एक सरकारी अस्पताल की जिम्मेदारी है, क्योंकि सरकारी अस्पताल में सारी सुविधाएं एक छत के नीचे मौजूद होती है। दूसरा प्रॉब्लम, सरकार कहती है कि हर चिकित्सक की जिम्मेदारी है। अब आप एक बताइए कि रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट हुआ और वो मरीज पहुंच गया एक आंख वाले डॉक्टर के पास, तो क्या आंख वाला डॉक्टर उस मरीज की टूटी हुई हड्डी का इलाज कर पाएगा? क्या उसके सिर में जो चोट लगी उसका सिर फट गया है, ब्लीडिंग हो रही है, एक आंख वाला डॉक्टर या एक गायनिकोलॉजिस्ट सिर सिर फटने का इलाज कर पाएगा? उसके लिए न्यूरोसर्जन की ज़रूरत पड़ेगी। तो आप सोचिए कि आप किस क्वालिटी की चीज़ें आप अपनी जनता को देने जा रहे हैं। और अगर आप सोचिए एक चिकित्सक ने एक मानवीयता, इंसानियत के नाते उस मरीज का प्राइमरी ट्रीटमेंट करता भी है और मरीज की मौत हो जाती है, और आज के सिनेरियो में हर एक जना वाकिफ़ है, ना सरकारी अस्पताल, ना प्राइवेट हॉस्पिटल, ना पीएससी, ना सीएससी, रोज़ के झगड़ों से कोई भी बचा नहीं है। हर जगह मारा पिटाई होती है, लोकल गुंडे आते हैं, दादागिरी होती है, लोकल नेतागिरी होती है और चिकित्सकों को, रेजिडेंटों को सबको परेशान कर रखा। और ऐसे स्थिति में Right To Health Bill इस चीज़ को क्या कम करेगा या बढ़ाएगा? आप खुद समझदार हैं, आप खुद सोचिए कि क्या होगा। ऐसी स्थिति में रोज़ के झगड़े बढ़ते हैं, मरीज़ मरेगा, मरीज़ को बचाने की जगह उसकी मृत्यु निश्चित है। क्यों? क्योंकि एक जब तक सही आदमी, सही डॉक्टर किसी मरीज़ का इलाज नहीं करता, आज एक हड्डी टूटने का इलाज आँख वाला या गायनिकोलॉजिस्ट नहीं कर सकता, या किसी के नाक में से अगर नक्सीर आ रही है या और कुछ हो रहा है तो दूसरा डॉक्टर जो उसका स्पेशलिस्ट नहीं है वो उसका इलाज नहीं कर सकता। सरकार ने एक और प्रावधान दिया है Right To Health Bill में कि ऑब्स्टेट्रिक इमरजेंसीज भी इस बिल में शामिल है। ऑब्स्टेट्रिक इमरजेंसीज का मतलब होता है कि डीएनसी, डिलीवरी और भी किसी प्रकार की जो प्रेगनेंसी से रिलेटेड कोई भी कंडीशन है, यानी कोई गर्भवती लेडी है, प्रेगनेंसी है उसको और उसको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम हो रही है, अब वो अगर इमरजेंसी है तो उसे जो भी नियर बाय डॉक्टर है वो उसे देखेगा और उसका इलाज करेगा। अब आप बताइए कि ऑर्थोपेडिशियन एक गायनेकोलॉजिस्ट का ट्रीटमेंट कैसे दे पाएगा, यानी कि उसको डिलीवरी वो कैसे ले पाएगा? अगर वो डिलीवरी लेता है और पीपीएच होता है या बच्चे या माँ की मौत हो जाती है, तो आपने देखा अर्चना शर्मा का केस, कल ही उसको एक साल पूरा हुआ है, उसको लोकल नेता ने, लोकल लोगों ने गुंडागर्दी कर कर इस हद तक परेशान कर दिया कि उसको सुसाइड करनी पड़ी। तो क्या इस तरीके की जो बिल है चिकित्सकों को मजबूर नहीं कर देंगे सुसाइड करने के लिए? तो एक अर्चना शर्मा को अभी हम भूले नहीं है, उसकी श्रद्धांजलि हमने कल दी है, और फिर से इस बिल के चलते क्या और गायनेकोलॉजी सुसाइड नहीं कर लेंगी? सोचिए कितना काला कानून है। अगर आप अपनी जनता को अधिकार देते हैं तो चिकित्सक भी तो आप ही की जनता है माननीय मुख्यमंत्री जी, हम क्या किसी दूसरे के हैं? तो आप एक जने को अधिकार देकर एक को मरने के लिए छोड़ रहे हैं। आप भी तो इंसानियत देखिए, कोई भी डॉक्टर किसी भी इमरजेंसी में किसी भी मरीज करने का इलाज करने से कभी मना नहीं करता, जितना उसके बस में होता है उतना ज़रूर करता है। बट नेतागिरी के चलते, गुंडागर्दी के चलते, दादागिरी के चलते और ना समझ लोगों के चलते भड़कावे में आकर रोज़ अस्पतालों में झगड़े होते हैं, जो कि इस बिल के बाद इतने ज़्यादा बढ़ जाएंगे कि काम करना मुश्किल हो जाएगा। तो कुछ तो सोचिए कि आखिर इस बिल को लाने की ज़रूरत क्या थी। आप कहते हैं कि चिरंजीवी में इलाज संभव है, हम सब सारे अस्पताल वाले चिरंजीवी, भामाशाह और आरजीएचएस।
और सीजीएचएस सब में काम कर रहे हैं, लेकिन आपको उनकी हकीकत पता है कि 10 में से सिर्फ 7 पैकेज आप लोग पास करते हैं, 3 या 4 पैकेज आप रिजेक्ट कर देते हैं। मरीज़ तो इलाज करवा कर चला गया, प्राइवेट हॉस्पिटल वाले का खर्चा लग गया। अब वो जो 3 पैकेज आपने रिजेक्ट कर दिए उनका कौन पुनर्भरण करेगा? उसका भरण तो सरकारी अस्पताल वाले का तो कुछ जेब से लगता नहीं, क्योंकि सरकार भर रही है, और प्राइवेट हॉस्पिटल वाले बेचारे कहाँ से भरेंगे, उनकी तो जेब से ही लगना है। लेकिन कितने दिन तक भरेंगे? 1 दिन, 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन, फाइनली शटडाउन की नौबत आ जाएगी। बंगाल में भी एक इसी तरीके का एक्ट लगा था जहाँ पे सारे फैक्ट्री मालिकों पर इस तरीके के कानून लगा दिया गया था। फाइनली क्या हुआ, बंगाल से सारी फैक्ट्री शिफ्ट हो गई हैं, बंगाल का विकास रुक गया। इसी प्रकार अगर राजस्थान में Right To Health Bill लगा तो क्या होगा, चिकित्सक यहाँ से बाहर चले जाएंगे, प्राइवेट हॉस्पिटल बंद हो जाएंगे, आप फिर से केवल सरकारी अस्पतालों के ऊपर निर्भर हो जाएंगे। और सरकारी अस्पतालों के बारे में हर आदमी जानता है कि सफाई व्यवस्था कैसी है, क्वालिटी कैसी है, कितनी लंबी लाइन है। आज एक बिजी आदमी, जो एक बहुत बड़ा आदमी, वो कैसे सरकारी अस्पताल में जाकर अपने 4-4 5-5 घंटे खराब करेगा? कुछ तो सोचिए कि आप सिस्टम को इम्प्रूव करने की जगह 20 साल पीछे धकेल रहे हैं। और इस बिल के अंदर अगर आप देखेंगे तो right to earn independently violation of article 21, right to life with the personal liberty article 21, right to work article 23, prohibition from forced labour article 38 and prohibition from undue burden on private workers without adequate and fair compensation article 39 and article 41 and article 43, 47। इतने सारे एक्ट का इसमें वायोलेशन हो गया है, यानी कि इतने सारे एक्ट को तोड़ दिया गया है। बिल पूरी तरीके से असंवैधानिक है। सरकार जनता की भावनाओं के साथ खेल रही है। राइट टू हेल्थ देना बहुत अच्छी बात है, लेकिन राइट टू हेल्थ देना सरकारी अस्पतालों की और सरकारी सिस्टम की जिम्मेदारी है, ना कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स की। प्राइवेट हॉस्पिटल्स वाले अपना जीविकोपार्जन कर रहे हैं। 15 साल की मेहनत के बाद कोई इंसान डॉक्टर बनता है और उसके बाद वो आज भी स्ट्रगल कर रहा होता है। 54 तरह के लाइसेंस, रोज़ की खर्चे, रोज़ के झगड़े, सबसे निपटते हुए उसे भी अपने बच्चे पाल रहे होते हैं, उसे भी अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में पढ़ाना पड़ता है, क्योंकि सरकारी स्कूलों की तो हालत आप जानते हैं कि कोई नहीं पढ़ा सकता। उन्हें भी अपने बच्चों को अच्छा एजुकेशन देने का, अच्छा खाना देने का उनका भी अधिकार है। तो अगर हम लोग कुछ अर्न नहीं करेंगे तो आप ही बताइए कि हम लोग हमारे परिवार को कैसे पालेंगे? क्या हमारे को क्वालिटी लाइफ जीने का अधिकार नहीं है? क्या हमको अपनी आजीविका कमाने का अधिकार नहीं है? अगर हम लोग सारे काम फ्री में करेंगे तो आप बताइए कि प्राइवेट हॉस्पिटल वाले कैसे सर्वाइव कर पाएंगे? और इस बिल के अंदर अगर आप देखेंगे तो सरकार ने हमसे सिविल कोर्ट में जाने का अधिकार भी छीन लिया है। आप सोचिए कि आज के पेपर में आपने पढ़ा कि जो जयपुर बम ब्लास्ट के जो चार चार लोग थे जिनको कि जूनियर लोअर कोर्ट ने फांसी की सजा सुनाई थी, उनको हाई कोर्ट ने आज उनको बरी कर दिया है। ये ऐतिहासिक फैसला दिया है। तो क्या हम उन आतंकियों से भी खराब हैं? हम आप लोगों का इलाज कर रहे हैं और कोविड के टाइम पे हम लोग कोविड योद्धा बने थे, लोगों ने हमें फूल बरसाए थे और आज हमें ये कहते हैं कि हम सिविल कोर्ट में भी नहीं जा सकते। सोचिए कि ये बिल कितना असंवैधानिक है। क्या हम भारतीय जनता नहीं है? हम लोकतंत्र के वासी नहीं है? क्या हमें हमारी बात रखने का कोर्ट में अधिकार नहीं है? इस बिल में ये कहा गया है कि सिविल कोर्ट में हम हमारा केस नहीं रख सकते। सोचिए कि कितना गलत है। स्वास्थ्य के अधिकार को अगर आप देना चाहते हैं तो आपको शुद्ध भोजन देना पड़ेगा, स्वस्थ पानी देना पड़ेगा, स्वस्थ वातावरण देना पड़ेगा, एयर पोल्यूशन से बचाना पड़ेगा, food poisoning, food adulteration, mixing जो रोज़ की रोज़ इन दलालों के खाने और लोगों की जो करप्शन की भावना उसके कारण ये चीज़ बढ़ती जा रही है, उसको तो रोकती नहीं है सरकार। और सीधा हेल्थ टू राइट देंगे तो जो बीमारियां हमारे हेल्थ मिनिस्टर साहब कहते हैं कि सब कैंसर तंबाकू खाने से कैंसर नहीं होता है। इस लेवल की नॉलेज रखने वाले लोग हमारे हेल्थ मिनिस्टर हैं जो डॉक्टरों पर एक जो पढ़ी लिखी कौम है उस पर राजनीति कर रहे हैं। और आप क्या सोचते हैं कि इतनी घटिया क्वालिटी अगर आप दे रहे हैं मेडिकल की तो क्या मेडिकल टूरिज्म संभव होगा? और आप ये भी जानते हैं कि किसी भी योजना का पुनर्भरण कैसे होता है, यानी कि दस रुपए के दो रुपए देकर उसमें से भी दस में से सात पैकेज का पैसा देना और तीन पैकेज रिजेक्ट कर देना, कहाँ से ये इंसानियत है? डॉक्टरों के साथ भी इंसानियत की उम्मीद डॉक्टर करते हैं, हम भी इंसान हैं। और सरकार आज गली मोहल्ले में हर गली में एक अल्कोहल की दारू की दुकान खोल कर बैठी है, क्योंकि वहाँ से उसको राजस्व मिलता है। तंबाकू की फैक्ट्रियों को वो प्रमोशन देती है। बीड़ी, सिगरेट आदि को बंद करने का निर्णय लेने की जगह सरकार इनको बढ़ावा दे रही है ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा उनको खाएं, बीमार पड़े। तो क्या एक विकास की सोच है? बिल्कुल नहीं। ये हमारे राज्य को बिहार की तरह बहुत पीछे ले जाएगी। आप सोचिए कि आपका इसमें कितना नुकसान होने जा रहा है। फिर इसमें सिंगल विंडो एड्रेसल का प्रावधान है, जिसमें कि डॉक्टरों के प्रतिनिधि प्रतिनिधि मंडल ने डॉक्टरों को मीटिंग में बताया और बाद में मुकर गए और बाद में समावेश इस एक्ट में नहीं किया गया। तो इस तरीके से सरकार सिर्फ और सिर्फ जनता की भावनाओं पर अपनी रोटियां सेक रही है, वोटों की राजनीति कर रही है। सरकारी अस्पतालों में तो RTH लागू नहीं हो पा रहा। क्या वहाँ पे 24 घंटे इलाज हो पाता है? कभी डॉक्टर नहीं मिलता, कभी कोई मशीन काम नहीं कर रही, कभी कोई दवाई नहीं मिल रही है। और क्या वहाँ पे सबको बेड मिल पाते हैं? क्या सबको साफ सुथरा जल, साफ सुथरी व्यवस्था मिल पाती है? बिल्कुल भी नहीं मिल पाती है। तो जब सरकार अपना सिस्टम दुरुस्त नहीं कर पा रही है तो क्या प्राइवेट हॉस्पिटलों पर इस बिल को थोपना जायज़ है?
आप भी राजस्थान की जनता हैं, आप भी एक बार देखिए, सोचिए कि आखिर क्यों लाखों डॉक्टर्स आज रोड पर बैठकर, सड़कों पर बैठकर इस बिल का विरोध कर रहे हैं। कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो इस बिल में गलत है जो कि नहीं होना चाहिए। अगर आज गलत के आवाज़, गलत के लिए आप लोगों ने आवाज़ नहीं उठाई तो चिकित्सक का प्रोफेशन हमेशा हमेशा के लिए राजस्थान से ख़त्म हो जाएगा और आपको सरकारी सेवाओं में ही जूझना पड़ेगा, उन्हीं लाइनों में लगना पड़ेगा और उसी क्वालिटी की हेल्थ केयर आपको फेस करनी पड़ेगी। तो हो सकता है कि जो आज दिल्ली और मुंबई जाने से लोग रुक गए थे, इलाज राजस्थान में होने लगा था, वही सिस्टम वापस चालू होगा। कभी भी माननीय मुख्यमंत्री जी अपना इलाज सरकारी अस्पताल में नहीं कराते हैं, वो हमेशा बड़े से बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल में जाकर इलाज कराते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि सरकारी अस्पताल में वो अपना इलाज नहीं कराते हैं। क्यों नहीं कराते हैं? क्योंकि उन्हें पता है कि उनमें क्या क्वालिटी है। वो प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जाकर इलाज करवाते हैं। वसुंधरा राजे जी को जब अपना ऑपरेशन कराना था तो वो बाहर अमेरिका जाकर अपना इलाज करा कर आई, कोई सिंगापुर जाकर इलाज करा के आता है, कोई लंदन जाके इलाज करा के आता है। क्यों अपने इंडिया के डॉक्टर्स पे भरोसा नहीं करते? वो इंडिया के डॉक्टर ही बाहर इलाज कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ काम करने की आज़ादी है, उनको काम करने का रिस्पेक्ट मिलता है, उनको काम करने की अर्निंग मिलती है, उनको उसके हिसाब का वैल्यू मिलता है, जो कि राजस्थान की सरकार डॉक्टरों को नहीं दे पा रही है। और डॉक्टर फिर भी अभी तक सरकार का साथ दे रहे थे, लेकिन इस काले कानून के विरोध में आज उन्होंने सर पर कफन बांध लिया है और ये लड़ाई तब तक चलती रहेगी जब तक कि सरकार इस बात को मान नहीं लेती। Thank you.